नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे और अपनी पढ़ाई भी अच्छे से कर रहे हैं। आज मैं आपको करा रही हूँ आपकी वर्कशीट नंबर 137 ए, ये आपकी Hindi की पुनरावृत्ति वर्कशीट है। इसमें हम पत्र लेखन और अनुच्छेद लेखन का पुनराभ्यास करेंगे, यानी कि रिवीजन करेंगे। तो वर्कशीट शुरू करने से पहले आप अपनी क्लास लिखेंगे, अपना section A B C D, आपका नाम, आपकी टीचर का नाम लिखेंगे और डेट लिखेंगे 20 दिसंबर 2021। और उसके बाद हम ये वर्कशीट शुरू करेंगे। चलिए आइए शुरू करते हैं। बच्चों, हम जानते हैं कि आप कार्यपत्रिकाओं का अभ्यास बहुत मन लगाकर करते हैं, तो आइए आगे कुछ नया सीखने से पहले हम बीते दो हफ्तों की कार्यपत्रिकाओं को एक बार दोहरा लेते हैं। चलिए शुरू कर देते हैं हम भी। आपसी संबंधों को बनाए रखने के लिए पत्र व्यवहार एक महत्वपूर्ण साधन है। तो आइए बच्चों, अपने चाचा जी को जन्मदिन पर भेजे गए उपहार के लिए धन्यवाद देते हुए पत्र लिखते हैं। नीचे का अधूरा पत्र दिया है जिसे आपको संकेत शब्दों की सहायता से पूरा करना है। तो संकेत शब्द क्या क्या दिए गए हैं जरा वो देख लेते हैं। पहला है घड़ी, स्वस्थ, आदत, अनमोल, समय, जन्मदिन और दिल। ठीक है, तो पत्र पहले लिखेंगे, ये हमारा अनौपचारिक पत्र है। ठीक है, आइए शुरू करें। सबसे पहले पत्र भेजने वाले का पता, मान लीजिए आपका नाम है पूनम, तो आप यहाँ पर अपना नाम लिख देंगे और आप मान लीजिए दिल्ली से अपने चाचा जी को पत्र लिख रहे हैं तो दिल्ली। दिनांक उसी दिन की डाली जाती है जिस दिन आप पत्र लिखते हैं, यानी कि आप 20 तारीख को पत्र लिख रहे हैं, 20 दिसंबर 2021 को, तो आप उसी दिन का तारीख डालेंगे, उसी दिन की। चलिए, नमस्ते चाचा जी, आशा है कि आप स्वस्थ और कुशलतापूर्वक होंगे। आपने मेरे जन्मदिन पर जन्मदिन पर उपहार स्वरूप एक घड़ी भेजी घड़ी भेजी। मुझे यह उपहार बहुत अच्छा लगा क्योंकि इससे मुझे समय के महत्व, समय ऑप्शन में दिया था ना, समय के महत्व का ज्ञान हुआ और सभी कार्यों को सही समय पर करने की अच्छी आदत भी पड़ी। आदत आदत भी पड़ी। इतने डैश उपहार के लिए आपका डैश से धन्यवाद। इतने बहुमूल्य क्या था, इतने इतने अनमोल उपहार के लिए आपका दिल से धन्यवाद। आपका प्रिय भतीजा या भतीजी, हमने क्योंकि यहाँ पर पूनम ऊपर लिखा है तो हम यहाँ लिखेंगे आपकी प्रिय भतीजी पूनम। ठीक है, तो पूरा पत्र किस तरीके से हुआ, पूनम दिल्ली, दिनांक 20 दिसंबर 2021। नमस्ते चाचा जी, आशा है कि आप स्वस्थ और कुशलतापूर्वक होंगे। आपने मेरे जन्मदिन पर उपहार स्वरूप एक घड़ी भेजी। मुझे यह उपहार बहुत अच्छा लगा क्योंकि इसने मुझे समय के महत्व का ज्ञान, इससे मुझे समय के महत्व का ज्ञान हुआ और सभी कार्यों को सही समय पर करने की अच्छी आदत भी पड़ी। इतने अनमोल उपहार के लिए आपका दिल से धन्यवाद।
आपकी प्रिय भतीजी नाम पूनम, ठीक है? फिर हम अगला प्रश्न करते हैं, जो कि है प्रश्न नंबर दो। आइए बच्चों, नीचे दिए गए अनुच्छेद मेरा प्रिय मित्र को संकेत शब्दों की सहायता से पूरा करते हैं। तो संकेत शब्द क्या क्या दिए गए हैं? सबसे पहला है प्रथम, गर्व, Hindi, लूडो, मदद और प्यार, ठीक है? अब इसको हम पूरा कर लेते हैं। चलिए शुरू करते हैं। मेरे या मेरी प्रिय मित्र का नाम, हम यहाँ पर लड़के का नाम लिख देते हैं, राहुल। मेरे प्रिय मित्र का नाम राहुल है। वह मेरी कक्षा में पढ़ता है। वह बहुत मेहनती और होनहार है। उसका प्रिय विषय Hindi है। Hindi है। वह सदा कक्षा में प्रथम आता है। वह पढ़ाई में मेरी मदद करता है। हम दोनों मिलकर पकड़म पकड़ाई, बर्फ़ पानी और लूडो लूडो का खेल खेलते हैं। सभी अध्यापक उसे बहुत प्यार करते हैं। मुझे ऐसा मित्र मिलने पर गर्व है। ठीक है तो इसको पूरा पढ़ लेते हैं एक बार। मेरे प्रिय मित्र का नाम राहुल है, वह मेरी कक्षा में पढ़ता है। वह बहुत मेहनती और होनहार है। उसका प्रिय विषय Hindi है। वह सदा कक्षा में प्रथम आता है। वह पढ़ाई में मेरी मदद करता है। हम दोनों मिलकर पकड़म पकड़ाई, बर्फ़ पानी और लूडो का खेल खेलते हैं। सभी अध्यापक उससे बहुत प्यार करते हैं। मुझे ऐसा मित्र मिलने पर गर्व है। क्योंकि मैंने यहाँ पर नाम राहुल लिखा था, इसलिए मैंने यहाँ पढ़ता है, मदद करता है या प्रथम आता है, ये शब्द इस्तेमाल किया। अगर यहाँ पर आप अपनी किसी सहेली का नाम लिखेंगे तो उसमें आएगा पढ़ती है, करती है और आती है। ठीक है? तो पेरेंट्स, आपके लिए एक सजेशन है कि बच्चों को बताएँ दूसरों तक बात पहुँचाने के लिए जो पत्र लिखने का तरीका है और पत्र पहुँचाने का तरीका है वो सबसे पुराना तरीका है। पर आज आज के समय में हम ईमेल, व्हाट्सअप, फ़ोन, इन सभी के माध्यम से भी अपनी बात दूसरों तक पहुँचा सकते हैं। ठीक है? क्योंकि हम अब मॉडर्न हो गए हैं, हमारे जो कम्युनिकेशन के जो तरीके हैं वो बदलते जा रहे हैं। पत्र लेखन, पत्र जो होता था वो हम भेजते थे, दो तीन दिन में पहुँचता था, फिर उत्तर आने में दो तीन दिन लगते थे तो पूरा हफ़्ता बीत जाता था। लेकिन अब हमारे पास फ़ोन है तो हम फटाफट से अपनी बात कहीं से पर भी फ़ोन मिलाकर कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपके लिए वर्कशीट यूज़फुल रही होगी। अगर यूज़फुल रही है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।